हेलो फ्रेंड, मैं Lingaraj Patel, मेरा चैनल में आप सबका स्वागत करता हूँ। आज मैं आप सबके लिए और एक नया recipe लेके आया हूँ। आज हम बनाएंगे Poha. दोस्तों, ये जो Poha होती है ये मॉर्निंग के ब्रेकफास्ट के लिए बहुत ही लाइट वेट और बहुत ही healthy recipe है। आज मैं Poha को कैसे बनाऊंगा ये जानने के लिए आप वीडियो के शुरू से लेकर लास्ट तक बने रहें। आप वीडियो को ज़रूर फुल वॉच करें। अगर आप मेरे बताए हुए तरीके से एक बार ये Poha को बना के खा लेते हैं तो आप इसका ज़रूर तारीफ़ करेंगे। तो फिर चलिए दोस्तों, ज़्यादा बातचीत ना करके आज की ये Poha ki recipe को बनाना स्टार्ट करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमने Poha में डालने के लिए थोड़े से हरी सब्जियां लिया है। चलिए मैं आपको एक एक करके दिखाता हूँ। ये देखिए, यह ग्रीन मटर, यह प्याज, यह आलू, यह कड़ी पत्ता, यह धनिया पत्ता, यह मूंगफली का बीज, नींबू, मिर्ची और थोड़ा सा नारियल। चलिए अब हम सबसे पहले कढ़ाई लेते हैं। कढ़ाई में डालेंगे थोड़ा सा सरसों का तेल। तेल गर्म हो जाने के बाद सबसे पहले हम मूंगफली का बीज को डाल के इसको हल्का सा फ्राई कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा, इसको हम अलग से प्लेट में निकाल लेंगे। ये देखिए, हम निकाल लिया है। अब हम उसी तेल में थोड़ा सा सरसों डालेंगे। सरसों जब चटकने लगेगा उसके बाद हम इसमें डालेंगे प्याज, आलू, मटर। इन सबको डालने के बाद थोड़ी देर के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से फ्राई हो जाएगा उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे हींग। ये देखिए फ्राई हो गया है। अभी हम इसमें थोड़ा सा हींग डाल देते हैं, इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। इसके बाद हरी मिर्ची और कड़ी पत्ता को भी डाल देंगे और इसको भी इसमें मिला के फ्राई कर लेंगे। आप जब भी Poha बनाएं उसमें कड़ी पत्ता ज़रूर डालिए। बिना कड़ी पत्ता का Poha एकदम अधूरा अधूरा सा लगता है। ये देखिए दोस्तों, इसको फ्राई करते करते इसमें बहुत ही अच्छा कलर आया है, एकदम फ्राई भी हो गया है। चलिए मैं आपको आलू चेक करा कर दिखाता हूँ। ये देखिए, ये एकदम अच्छी तरह से पक गया है। हम इसके बाद इसमें डालेंगे थोड़ा सा नारियल, और नारियल का डालने के बाद इसको भी मिक्स कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे Poha. इसको हमने अच्छी तरह से धो के इसका सारा पानी को छान लिया है। अभी हम सारा Poha को इसमें ऐड कर देंगे और Poha को इसमें डालने के बाद इसको अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेंगे। जब ये अच्छी तरह से आपस में मिक्स हो जाएगा, इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा हल्दी पाउडर। और हल्दी पाउडर का डालने के बाद इसमें हम डालेंगे हल्का सा नमक, एकदम चुटकी भर डालना है। इसके बाद डालेंगे थोड़ा सा चीनी, और चीनी को डालने के बाद जब ये अच्छी तरह से इसमें मिक्स हो जाएगा, इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे नींबू का रस। इसको डालने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। हमने यहाँ पे आधा नींबू का टुकड़ा लिया है। चलिए इसको इसमें निचोड़ देते हैं। और नींबू को निचोड़ने के बाद इसको अच्छी तरह से फिर एक बार मिक्स कर देंगे। और सबसे लास्ट में हम इसमें ऐड करेंगे हमारा फ्राई किया हुआ मूंगफली का बीज। ये हमने डाल दिया मूंगफली का बीज। और फ्लेवर के लिए डालेंगे थोड़ा सा धनिया का पत्ता।
और इसको अच्छी तरह से फिर एक बार मिक्स कर देंगे। और ये देखिए हमारा गर्मा गर्म healthy Poha बनके रेडी हो गया है। चलिए अब इसको गर्मा गर्म प्लेट में सर्व करते हैं। ये देखिए दोस्तों, हमारा Poha एकदम रेडी है। आपका जब भी मन करे इसको ब्रेकफास्ट में बना के खा सकते हैं या फिर अपने बच्चों के स्कूल के टिफिन बॉक्स में भी बना के इसको डाल सकते हैं। अभी हम इसका ऊपर थोड़ा सा सेव का भुजिया डाल देंगे। और ये देखिए दोस्तों, हमारा Poha बन के पूरी तरह से कंप्लीट हो गया है। दोस्तों, आज का मेरा Poha का recipe आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और जिसने भी मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा ताकि मेरा आने वाला हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंच जाए। तो फिर मिलते हैं मेरा नेक्स्ट वीडियो में और एक नया recipe के साथ। Thanks for watching my video friends.